जय हिंद दोस्तों, welcome to VR tricky. दोस्तों, आप सभी को बिहार शिक्षक भर्ती से संबंधित कुछ नए अपडेट हैं जिसके बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए। चलिए तो हम आपको उस बारे में बता देते हैं। इस वीडियो को पूरा देखिएगा। हमारे पास तीन जानकारियां हैं और हो सकता है कि आपको इन सभी में से कोई एक की ज़रूरत हो, आपको इसके बारे में जानना चाहिए। जैसा कि मैं आपको बता दूं शुरू में ही कि इसमें हम किस चीज़ की बात करेंगे। तो अगर आप विद्यार्थी हैं और आप इस बार फॉर्म भरने वाले हैं तो आप देख सकते हैं कि जो दो बार शामिल हो चुके हैं वो सोच समझ कर आवेदन करें। क्यों? क्योंकि शिक्षक भर्ती में तीन ही मौके दिए गए हैं और ये तीन मौके किस तरह से गिने जाएंगे उसके बारे में बात करेंगे। आगे हम बात करेंगे कि अगर आप शिक्षक बनने जा रहे हैं तो आपको वैसे स्कूलों में भी नौकरी के लिए भेजा जा सकता है जिसमें एक भी विद्यार्थी नहीं हो। और तीसरा न्यूज़ ये है कि अगर आप पहले से ही BPSC वन में शिक्षक बन चुके हैं और BPSC टू में भी आपने ये शिक्षक की पात्रता प्राप्त कर ली है तो आपको पहले BPSC वन में जो आपने ज्वाइनिंग किया था उसको आपको इस्तीफ़ा दे करके ही टू में ज्वाइन कर सकते हैं। तो पहली पहली जो अपडेट है उसके बारे में बता सकते हैं कि ऐसे कौन-कौन से विद्यार्थी हो सकते हैं जिनको तीन बार ही मौका मिलेगा, इस बारे में हम समझ लेते हैं, या फिर आप तीन बार के लिए एलिजिबल हो या फिर और आगे भी मिलेगा, इसमें हम समझेंगे। चलिए हम इसमें बात कर लेते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं कि शिक्षक भर्ती के तीन मौके होंगे, जो दो बार शामिल हो चुके हैं वे सोच समझ कर आवेदन करें, इसके बारे में है। और दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ऐसे ही अपडेट के लिए। तो इसके बारे में बात कर सकते हैं कि कौन-कौन तीन बार भर सकता है। BPSC शिक्षक भर्ती में शामिल होने के लिए अभी अभ्यर्थियों को तीन चांस ही मिलेगा। आगे सरकार इसे बढ़ा सकती है, अभी हुआ नहीं है कुछ, इस पे सरकार विचार कर सकती है। ऐसे में सोच समझकर आवेदन करें। यह ध्यान देने की बात है कि एक ही बार के विज्ञापन के तहत एक से पाँच, छः से आठ, नौ से दस और ग्यारह से बारह तक के फॉर्म भरने के लिए एक अटेम्प्ट ही माना जाएगा। यानी कि अगर आप एक से पाँच भरते हैं, या मतलब एक से एक से लेके बारह तक एक ही बार में भरते हैं, जैसे कि BPSC थ्री आया है, अभी आप एक से बारह तक में भरते हैं तो वो आपका एक ही अटेम्प्ट माना जाएगा, नहीं कि ना कि आप एक से पाँच में भरेंगे तो इस बार एक बार, आठ से नौ में भरेंगे तो दो बार, और ग्यारह से बारह में भी फॉर्म डाल देते हैं तो तीन बार। ऐसा नहीं होगा, आप पूरा एक से लेके बारह तक में भरते हैं तो भी आपका सिर्फ एक ही अटेम्प्ट माना जाएगा। इसके बाद आगे देखते हैं, यह उचित फैसला नहीं है, कम से कम छः बार मौका देना चाहिए, ऐसे जो शिक्षक हैं या फिर वो लोग कहते हैं। उन्होंने बताया कि तेरह फरवरी को कुछ छात्रों ने कुछ छात्रों को लेकर मुख उप मुख्यमंत्री सम्राट चौधरी से मुलाकात करेंगे, वो लोग जाएंगे। सिविल सर्विस एक्सपर्ट राजकिशोर दुबे ने कहा कि जो अभ्यर्थी दो बार परीक्षा दे चुके हैं, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, दे चुके हैं, वे तैयारी, उनकी अगर तैयारी नहीं है तो वो इस बार आवेदन नहीं करें, ऐसा कहा जा रहा है, क्योंकि इसमें आपका अकाउंट हो रहा है। इसमें ये भी सलाह दिया गया है आपको कि अगस्त में आने वाले चौथे चरण में विज्ञापन में आवेदन करें। BPSC ने तीसरे फेज की नोटिस जारी कर दिया है, फॉर्म भर सकते हैं। फॉर्म भरने की तिथि आपको पता बता दी गई है। परीक्षा का आयोजन सत्रह सात से सत्रह मार्च के बीच होगा। रिजल्ट बाईस से चौबीस मार्च के बीच आएगा। ठीक है दोस्तों, आगे बात कर लेते हैं अगली न्यूज़ की। अगर आप टीचर शिक्षक बन जाते हैं तो उन स्कूलों में भी आपको भर्ती किया जाएगा जिस स्कूल में एक भी विद्यार्थी नहीं है, इससे रिलेटेड है। तो ये भी पूरा न्यूज़ जान लीजिए आप कि सितंबर तक एक भी छात्र ने, देखिए यहाँ पे है कि सितंबर तक एक भी छात्र ने दाखिला नहीं लिया तो स्कूल बंद करने पर विचार किया जाएगा। कब किया जाएगा? जब आपको पहले पोस्टिंग कर दी जाएगी। ये पूरा पढ़ लेते हैं आर्टिकल, इसमें आपको समझ में आ जाएगा कि सरकार क्या कह रहा है, शिक्षकों को क्या बताना चाह रहे हैं। नव उत्क्रमित माध्यमिक विद्यालय में अगर छात्र छात्राओं का एक भी नामांकन नहीं होगा, यहाँ देख लीजिए कि अगर आपका एक भी नामांकन नहीं है फिर भी वहाँ पे, तब भी वहाँ सभी विषय के शिक्षकों की तैनाती की जाएगी, ठीक है, बशर्ते उस जिले में लोक सेवा आयोग द्वारा उतने चयनित हो गए, मतलब उस ज़िले में उतने टीचर हो ताकि उस स्कूल में विद्यार्थी नामांकन लेने के लिए प्रेरित हो। आगे देखते हैं, ऐसे स्कूलों में नामांकन के लिए प्रचार प्रसार किया जाएगा, यानी कि अगर आपकी वहाँ पे ड्यूटी पड़ जाती है जिस स्कूल में एक भी विद्यार्थी नहीं हो तो शिक्षकों का काम होगा कि उस गांव में या स्कूल उसके आसपास जा कर के प्रचार प्रसार करें। इसके बाद अगर 30 सितंबर 2024 तक एक भी छात्र नामांकन नहीं लेते हैं तो उस स्कूल को बंद करने पर शिक्षा विभाग विचार करेगा। यानी कि पहले आपको वहाँ पे शिक्षक के तौर पे भेज दिया जाएगा, आपको सारे विद्यार्थियों को जुटाना, अगर फिर भी नहीं आते हैं तो इस पे विचार किया जाएगा कि उस स्कूल को बंद किया जाए या नहीं किया जाए। आगे देखते हैं, इसको लेकर विभाग के अपर सचिव kk Pathak ने सभी जिलाधिकारी को निर्देश दे दिया है। श्री पाठक ने जिलाधिकारी को पत्र में लिखकर कहा कि जिन नव उत्क्रमित माध्यमिक स्कूलों में सौ से कम नामांकन हो वहां पर नए शिक्षक की पदस्थापना पर प्रस्ताव भेजने में जिले को झिझक हो रही है। इसको देखते हुए विभाग यह आदेश जारी किया है। उन्होंने कहा कि चयनित पचपन हजार माध्यमिक और उच्च माध्यमिक में योगदान दे रहे हैं। ध्यान देने वाली बात यह है कि एक भी विद्यार्थी जहां पर नहीं है उसे पढ़ाने के लिए वहां पर कितने टीचर हैं, सात, पाँच से सात शिक्षक अनिवार्य रूप से देना ही है, ठीक है। तो ये सारे शॉर्ट चीज़ें हैं। आप उसके बाद तीसरी चीज़ यहाँ पे देख सकते हैं, यहीं पे मैं बता देता हूँ, आगे भी इसकी कटिंग है मेरे पास पूरा अलग से, बट मैं यहीं पे बता देता हूँ शॉर्ट में ताकि आपको ज़्यादा समय ना देना पड़े। और इससे पहले दोस्तों प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके ही बाहर जाइएगा ताकि इसके बाद अगली बार मैं जो भी नोटिफिकेशन लाऊं वो आपको मिल जाए, आप तक खबर पहुंच जाए कि क्या बिहार में शिक्षक भर्ती को लेकर के लेटेस्ट चीज़ें चल रही हैं। अगर आप आपको अपडेट रखना है तो आप प्लीज़ ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अब जिन्होंने पहले चरण में भर्ती शिक्षक ले लिया है, यानी कि पहले चरण में जिनकी नौकरी लग गई है, और दूसरे चरण में जैसा कि आप एग्जाम्पल है कि अगर आपकी नौकरी लग गई है छः से आठ में BPSC वन में, और आपने BPSC टू में नाइन टेंथ या इलेवन ट्वेल्थ का फिर निकाल दिया है, तो आपको इलेवन ट्वेल्थ में शिक्षक बनने के लिए पहले आपको सिक्स टू एट में जिसमें आपने ज्वाइनिंग लिया था पहले आपको इस्तीफ़ा देना पड़ेगा। ज्वाइनिंग बाद में होगी, पहले इस्तीफ़ा देना होगा। इसके लिए कहा क्या कहा गया है, शिक्षा विभाग ने कहा है कि जो शिक्षक बिहार लोक सेवा आयोग से पहले चरण में परीक्षा में चयनित होकर कार्य कर रहे हैं, दूसरे चरण में भी सफल हुए हैं, उन्हें पहली जगह पर त्यागपत्र देने के बाद ही नई जगह में योगदान देने का मौका मिलेगा। तो पहले आपको इस्तीफा देना होगा, उसके बाद ही नई जगह पर योगदान देने का मौका दिया जाएगा। इसे लेकर के शिक्षा विभाग के माध्यमिक शिक्षा निदेशक कन्हैया प्रसाद ने सभी डीईओ को पत्र भेजा है। दरअसल पर पहले चरण में नियुक्त शिक्षक को दूसरे चरण में भी पसंदीदा जिला मिल गया है या उच्च वेतनमान पर चयन हो गया है, इसके लिए वे दूसरे चरण में नियुक्त होना चाहते हैं। यानी कि उनको जो पहले चरण में नियुक्त हुए थे और फिर उसके बाद जो दूसरे चरण में उन्होंने एग्ज़ाम निकाल लिया है, उनको या तो बहुत अच्छा जिला मिल गया उनके मनपसंद का, या फिर कुछ सैलरी, जैसे कि आपको पता है कि सिक्स टू एट से नाइन टेंथ की सैलरी अधिक होती है, तो उसके हिसाब से भी लोग बदलना चाहते हैं। विभाग ने जिले को कहा है कि सक्षम पदाधिकारी को उस शिक्षक के त्यागपत्र स्वीकृति होने के बाद ही नए जगह योगदान देने की सहमति दे। तो ये सारी चीज़ें दोस्तों अभी रिलेटेड जितने भी न्यूज़ थे वो आए थे, मैंने आपको बता दिए हैं। अगर आपको ऐसे ही अपडेट चाहिए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, हमारे हमें सपोर्ट कीजिएगा, अपने जितने भी ग्रुप हैं एजुकेशन से रिलेटेड उनमें शेयर कीजिएगा। और हम भी चाहते हैं कि आप हमारी मेहनत को आशीर्वाद दें। प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा जाने से पहले, जैसे ही कोई अपडेट आएगा हम आपको ज़रूर बताएंगे। Thank you so much.